आइए दोस्तों, आज हम आपको umbrella Ghera Fold किस तरीके से आसानी से करेंगे वो हम आपको बताएंगे। ये छोटी सी टिप है। तो ये देखिए इसका घेरा कितना है, ये करीब एक मीटर के करीब है और ये चार तय में है, तो टोटल ये चार मीटर के करीब ये घेरा है। तो ये औरेब होता है। तो इसको किस तरीके से आसानी से आप इसको फोल्ड करेंगे वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, इसको हम पहले सिंगल ये कच्ची इस तरीके से, ये देखिए बारीक से बारीक इसको फोल्ड करेंगे और जो सिलाई लगाएंगे वो इस साइड पे बिल्कुल किनार पे लगाएंगे यहाँ पे। तो इसको इस तरीके से ऐसे, ये देखिए, ये इस तरीके से, ये इस किनार पे सिलाई लगाने का मतलब ये है कि जब इसको आप ऐसे फोल्ड करेंगे तो ये वाली जो सिलाई है वो इस साइड में आ जाएगी। अगर आप बीच में लगा देंगे तो ये सिलाई फिर आपकी यहाँ बाहर भी निकल जाएगी। तो इस तरीके से देखिए आप इसको इस तरीके से रखेंगे ऐसे। और ये जो औरेब कपड़ा आता है, ये अंगूठा जो होता है ये बहुत काम करता है यहाँ पे। जब ऐसे करके आप रखेंगे, ये देखिए ये मेरा अंगूठा यहाँ चलेगा तो ये इसको यहाँ खींचता जाएगा इस तरीके से। ये देखिए ये दोनों उंगलियाँ यहाँ जा रही हैं, ये ऐसे करके सेट करती जाएंगी ऐसे करके, और ये अंगूठा यहाँ पे जाएगा और ये दो उंगलियाँ हैं ये इनको यहाँ पे इसको फोल्ड करेंगी। देखिए इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से आसानी से जो आपकी झोल भी नहीं आएगी। इस अंगूठे का बहुत ज़्यादा इसमें और एक घेरे में साथ होता है। ये देखिए इसको ऐसे फोल्ड करके, ये देखिए ये इस तरीके से, अगर आप इसको पूरा सीधा करके रखेंगे तो और जल्दी फोल्ड हो जाएगा। ये घेरा देखिए चार मीटर का बना हुआ है, तो इसको ज़रा थोड़ा सा उधर से निकालने में से थोड़ा सा वो हो जाता है। इसको इस तरीके से, ये देखिए ये जो यहाँ पे जो हम जोड़ लगाते हैं और जोड़ लगाने के बाद में जो ये औरेब जी जो यहाँ पे औरेब जगह ख़त्म होती है, जो ये खड़ा जो कपड़ा आता है तो यहाँ पे फोल्ड करने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो इसलिए इसको देखिए इस तरीके से ही ये अंगूठे के हिसाब से ही खींचना पड़ेगा। देखिए ये अंगूठा यहाँ पे खींचता जाता है ऐसे कपड़े को, तो उससे कपड़ा आपका फोल्ड होता जाता है ये इस तरीके से। और इसको अगर आप अंगूठे को साथ नहीं लेंगे तो आपको ऐसे करके करना पड़ेगा, अंगूठा हटा लें तो ऐसे करके आपको करना पड़ेगा। ये देखिए ये ये भी इसका एक तरीका है। तो मैं आपको आज ये दोनों तरीके जो हैं मैं आपको बता दे रहा हूँ ऐसे करके। फिर ये दोनों उंगलियाँ यहाँ काम करेंगी और ये वाली ऊपर वाली उंगली है ये, इससे आप इसको ऐसे करके फोल्ड करते रहेंगे। और ये इसको, ये नीचे वाला हिस्सा जो है कपड़े का और एप वाला, इसको आपको खींच के ही रखना है। देखिए चाहे इस उंगली से खींचेंगे तो ये फोल्ड करेंगे आप ऐसे करके, और अगर अंगूठे से आप ऐसे करके कर रहे हैं तो ये अंगूठा भी खींच रहा है, क्योंकि नीचे का हिस्सा इसमें और एप में आपको देखिए इस तरीके से खींचना है। तो बड़ी आसानी से और बड़ी फिनिशिंग से ये आपका घेरा इससे फोल्ड हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से।
दोनों तरीके मैंने आपको बता दिए, चाहे ये वाला ले लें चाहे ये वाला ले लें, ऐसे करके। ये देखिए, मतलब नीचे वाला हिस्सा जो है वो आपको खींच के ही रखना है। ये देखिए, ये एक इसकी कच्ची सिलाई ये हो गई है, तो इसको इस तरीके से काट के, और ये देखिए जहाँ पे ये जॉइंट आता है ना, तो यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा फोल्ड हो जाता है, तो इसको पहले हम फोल्ड करने से पहले इसको इस तरीके से काट लेंगे। और एक ये जॉइंट होता है तो इसको भी देखिए ये ज़्यादा है, तो इसको भी हम इस तरीके से ये कट कर देंगे। और कट करने के बाद में फिर हम देखिए अब ये दोबारा से जो इसको पक्का फोल्ड करेंगे, इसको इस तरीके से रखेंगे। जितना बारीक से बारीक आप इसको बना सकते हैं उतना बना लीजिए, क्योंकि आपने सिलाई इधर लगा दी है तो उसकी तो कोई दिक्कत ही नहीं है कि सिलाई आपकी नज़र आ जाएगी। ये देखिए इस तरीके से ये ऐसे करके ये नीचे से ये देखिए ये खींच रहा है ये, और जब नीचे से ये दूसरी वाली सिलाई जो लगाएंगे तो इसको इस तरीके से खींच के रखेंगे। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से खींचेंगे तो ये देखिए बिल्कुल बारीक बिल्कुल फोल्ड हो गया है, जैसे ऐसे लग रहा है ये आपने पीको करा रखा है। ये देखिए ये इसी तरीके से ये जहाँ पे जोड़ आएगा वहाँ पे हल्का सा मोटा हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से जितना बारीक से बारीक हो सकता है आप इसको ऐसे करके ये देखिए ये फोल्ड करेंगे और ये खींच के रखेंगे। नीचे वाला कपड़ा जो है अभी भी जो ये कपड़ा है इसको खींच के रखेंगे। अगर इसको नहीं खींचेंगे तो ये आपका घेरा फोल्ड सही ढंग से नहीं होगा। घेरा तो फोल्ड हो जाएगा बस सही ढंग से नहीं होगा। जैसे कि ये अब घेरा जो फोल्ड हो रहा है ये ऐसा लग रहा है कि पहनने के बाद में भी लगेगा आपको कि पीको करा रखा है आपने, दूर से कोई पास से देखेगा। ये देखिए ये कितनी बेहतरीन इसकी फॉल आ रही है। ये ऐसा लग रहा है कि जैसे आपने बिल्कुल बारीक पीको करा रखा है। ये इसी तरीके से ये देखिए ये नीचे वाला हिस्सा ज़रूर खींचना होता है। ये देखिए ये हल्का सा यहाँ उतर गया तो इसको हम यहाँ वापस ऐसे चढ़ा लेते हैं। हल्का सा भी अगर कपड़ा ढीला छूटेगा तो ये हिस्सा निकल जाएगा, फिर वो उतर जाएगी वहाँ से सिलाई। तो इसको खींच के रखेंगे तो ये इस तरीके से फोल्ड रहेगा। ये देखिए और ये अब देखिए आप, ये बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे आपने दूर से ये लगेगा कि आपने पीको कर रखी है, बिल्कुल बारीक। देखिए जितना इस इतना बारीक कि जितना पीको ही इतना ही कपड़ा दबाता है। ये देखिए आप पास से दिखाइए, ये बिल्कुल पीको में इतना ही कपड़ा आता है इस तरीके से। ये देख लीजिए आप, बिल्कुल फिनिशिंग से एकदम ये फोल्ड हो गया है। और वीडियो आपको कैसी लगी लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.